असलाम अलेकुम मेर नाम आमिर है और आज मैं आपको बताने वाला हूँ के Paymob की pricing और जो बाकी पाकिस्तान में gateways है उनकी pricing में क्या difference है और setup charges क्या charge कर रहे हैं security deposit क्या charge कर रहे हैं इसके इलावा उनकी installation का जो time में वो कितना है और payment की settlement का time कितना है यह सारे points आज मैं आपको बताऊंगा तो यह जो वीडियो है आज बड़ी काराम साबित होने वाली है उनके लिए जो online business start करना चाह रहे हैं या पिर जो payment gateway सर्च कर रहे हैं best payment gateway तो यह उनके लिए बड़ी काराम साबित होने वाली है तो भाई वीडियो के साथ जुड़े रही है ठीक है किसी भी तरह का कोई भी करस्त जानो तो बाद में आप comment में मुझे पूछ सकते हैं चलें शुरू करते हैं सबसे पहले में बात करूँगा pay pro की बात कर attitudes में दिखें कि इनके कुछ plans अब प्राइसिंग के जारहाओ पेप्रो की चाह पेप्रो के प्राइसिंग के जाते हैं तो इनके कुछ plans यह पिछो होते है अगर हम basic की बात करें तो basic में इनके जो plan दे रहे हैं basic से पहले यह देखें ipg package है इनके पर तीन package है ipg package, link pay package, shopify, ipg package यानि कि यह platform के package है ipg packages में यह है कि basic की जो fee है per month वो तक्रिबन 3000 पर है ठीक है और इसके रावा इनके कुछ यहां पर limitation दी हुई है कि नबर आप transaction जो 500 हो सकती है और transaction की जो amount है वो 5000 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए जो ठीक है और वहाँ इस package में रूख charge करें per transaction 3.25% अजब 3000 पर month यह लग से है और 3.25% यह per transaction इनके चार्ज करते हैं आप से करें वीजा मास्टर है ठीक है और settlement time जरा आप चेक करें 12 दिन का time है ठीक है और नीचे आएं तो ठीक है अच्छा 25,000 पर इनके security deposit है समझ रहें 25,000 यह हो गए 3,000 यह हो गए और इसके इलावा 25 और 28,000 आपको पहले देने है और लिमिट भी आ रहे है इसके इंदर इसके लावा जो इनकी transaction charges है वो भी 3.25 बहुत हाई है यह आपका इनका एक basic package है आप standard की बात करें standard में देखे हैं कि यह लोग 10,000 ले रहे है पर मंत इसके बाद लिमिट दे रहे हैं 5000 transaction होनी चाहिए और 25,000 की amount होनी चाहिए पर मंत अगर 25,000 से उपर जाएगी तो इनके जो भी restriction है वो लागो हो जाएंगी और इसमें इनोंने जो transaction charges लागो की है वो 3% आ रहे हैं 3rd पर आ जाएं advance package है इसमें 15,000 रुपीज पर मंत आपको charge करेंगे और अच्छा यहां पिनोंने अमरा transaction unlimited दी हैं लेकिन जो transaction size देनोंने वो 37,00,000 रुपे है ठीक है और इसमें जो यह charge कर रहे हैं transaction charges यह 2.75% है और security deposit 1,00,000 रुपे ठीक है यह 1,00,000,000 रुपे इनको देने हैं उसके बाद unlimited transaction है per month बट इनकी जो ticket size है वो 37,00,000 रुपे अब नहीं जा सकते उसके इलावा 1,00,000 रुपे देने के बाद भी आपको यह 2.75% charge करेंगे हर transaction पर ठीक है अब अगर बात करें हम link पे package कि इनके एक और package है उसमें basic 1000 पे per month charge कर रहे हैं और number of transaction 100 हो सकती है और इसके इलावा और दूसरा package 3000 वाला standard package इसमें 500 transaction है साथ 15,000 रुन की maximum है 3% transaction fee है और 10,000 पे security deposit है advance में जाएं 10,000 रुन के monthly हो गए और unlimited transaction है ठीक है Shopify में देखें यह लोग पर month basic में 8,000 charge कर रहे हैं 500 यानि के 500 की transaction देदी हैं 500 से ज़्यादा भी transaction नहीं कर सकती limitation आ गई है यहां पर भी limitation है 25,000 से ज़्यादा की transaction नहीं हो सकती per month और 3.25 यह चार्ज कर रहे हैं 5,000 रुन की transaction limit है और 5,000 रुपे अमाउंट है सिज़ाद आप जाएंगे तो यह लोग जो भी इनकी risk check है वो लॉग हो जाएंगे percentage इनकी 3% है और 50,000 रुपे इनके security deposit है अच्छा एडवांस में चले जाएं 50,000 रुपे इनकी पर नग चार्ज हैं और unlimited transaction दे दी इनकी 7,000 रुपे अब नहीं जा सकते और transaction charges इनकी 2.75 है और security deposit है 1,000,000 रुपे जाएंगे यह मैं आपको difference बता रहा हूं कि क्या क्या difference है Paymob में और बाकी companies में अब मैं बात करूँगा Payfast की Payfast की अगर हम pricing plan में जाते हैं तो इनकी pricing कदरे बहतर है Paypro से नहीं आपको बताता हूं कि इनकी pricing कैसे बहतर है अच्छा इनकी transaction जो है वो transaction charges यहां पर show कर रहा है 3% exclusive of tax यान कि इसके बाद tax भी जो होगा वो लगेगा ठीक है इनकी pricing मेरे पास से इसे आ नहीं रही इनकी setup charges है sorry यहां प्यार है no setup fee no annual fee और इसके इलावा जी इनकी monthly charges है जहां तक मुझे याद पड़ता है न I don't think so क्योंकि आप इनकी मेंशन नहीं किया और यह तो confirm है कि setup charges नहीं annual fees नहीं है और यह मुझे यह नहीं पता कि इनकी hidden charges है कि नहीं है लेकिन यह 3% charge कर रहे है per transaction यह क्या क्या दे रहे है यह नहीं यहां पर कहीं mentioning कर रहे है कि यह रोग इसमें क्या क्या देंगे चलें हम HBL पर HBL की बात करें अगर आप HBL से लेते हैं payment gateway तो देखें यह क्या कह रहे है कि there are 3 types of charges with HBL which I will charge in order to provide payment gateway services जिसमें merchant discount rate charge on e transaction and will be accessed by the bank setup charges भी charge करेंगा 1,00,00 रुपे और annual maintenance charges भी 1,00,00 रुपे चार्ज करेंगा आपसे यानि कि यह charges आपको charge करेंगा bank HBL उसके इलावा हर transaction जो भी transaction होगी up to 50 यानि कि 50 तक या 50 तो उपर यह आपको charge कर सकते है per transaction अब मैं Alfla के बात करूँ ठीक है मैं जदीदी आपको यह guide कर रहा हूँ ताके वीडियो लंबी नहोग Alfla का जो gateway है Alfla के gateway में क्या कर रहे है कि wallet अगर Alfla का wallet को customer use करेगा तो यह 0% charge करेंगे और अगर किसी और के wallet से Alfla के wallet पे charge करेगा तो 1% charge करेंगे और उनकी settlement charge तीन दिन है Alfla के account से charge करेगा तो 0% है और किसी और के account से charge करेगा For example, HBail का account है मेरे पास और मैं Alfla के आपकी website पे जाता हूँ और उनकी website पे Alfla का wallet लगा हुआ है मैं अपने HBail के wallet से Alfla के wallet में charge करेबाता हूँ तो मुझे 1% charge करेगा ठीक है ये customer को charge होगा अचा इसके इलावा credit card, debit card अगर इससे करते हैं तो 2.5% charge होगा और अगर Alfla से करते हैं Alfla card है तो 2.5% होगा और किसी और bank है तो 3% charge होगा settlement time ये रोग 3 तीन का बताते हैं लेकिन का फिर उलाते हैं मेरा बड़ा अच्छा experience है इन के साथ उसके इलावा rates subject to merchant volume settlement time 3 working days only charge apply on transaction basis only charges apply to merchant only FAD apply होगी charges इलावा plus FAD होगा और ये बला-बला-बला ठीक है जी ये एक short सा intro था difference मैंने आपको pricing difference बताया है अब चलें पेमोब की तरफ चलते हैं पेमोब की अगर मैं बात करूं तो इसके ना कोई setup charges है ना किसी आउत्रहां के charges है ये just charge कर रहे 2.95% per transaction ठीक है मैंने एक comparison sheet बनाएएव मैं आपको दिखा देता हूँ तो मैं जीर का सब खूलती है ये मेरे रपास charges comparison sheet है मैं आपको दिखाता हूँ देखें अगर आपको sure होगा ये देखें HPL charge कर रहे setup charges 1,00,000 रुपए monthly fees नहीं है annual fee भी charge कर रहे 1,00,000 रुपए study deposit I don't know I think को ये apply होता है as per business और इनकी settlement time जो है 8-10 दिन तक है up to 50 रुपए वह आप पर जो दिखाया है वह भी जो चार्ज करते हैं per transaction इसके लब जो अगर आप apply करते हैं approximately 1 month लग जाता है यससे ज्यादा भी लग सकता है और Alfla की बात करूँ तो Alfla में monthly fee नहीं है set up charges नहीं है annually fee भी नहीं है security deposit charge कर सकते हैं as per business settlement time 3 दिन बताते हैं but काफी दिन लगा देते हैं ये लोग 1-10 दिन लग जाते है transaction fee 3% है plus FED जो भी इन की होगी जुपा की पर रिजन चल रही है SIN की 13% है Punjab की 16% है और ऐसे बाकी सुभों की भी difference है इनका भी application processing time है वो तकरीबन approximately 1 month यह से ज्यादा हो सकता है KPro की बात करें मैं आपको पहले की बताया है set up charges as per business है monthly fee 50,000 है एक package की की बता रहूँ मैं आपको last वाले की इसके इलावा annual fee अगर आप यह monthly fee पे नहीं करेंगे तो आपको यह charge की जाएगी और security deposit 1 lakh rupees पे करना पड़ेगा आपको first month first month आपको यह और यह पे करना पड़ेगा settlement time इनका six week in days बताते हैं लेकिन यह भी ले जाते हैं आर्दा सिन तक per transaction 3.25 चार्ज कर रहें 15 days तकरीब अगर application process करवाते हैं इनसे activation की तो इनका भी 15-20 दी लग जाते हैं और pay fast का में आपको तहली बताया है यह applicable है as per business देख लेते हैं कि volume कितना है और क्या किस type का business कर रहे हैं तो फिर अगर apply करना तो apply करते है है otherwise I think नहीं करते है settlement time इनका 7 working दिन है और per transaction की 3% है 10-15 days यह भी ले ले लेते हैं application processing में to check out की बात करें तो यह भी I think इनके कुछ service बैतर है apply करते भी है यह charges annually, monthly, set up charges और नहीं भी करते है security reporting का नहीं है 7 working days का इनका वो है settlement time है 6% इनकी लेकिन इनकी जो सबसे highest transaction rate है वो 6% है जो सबसे जयाता है इनकी भी जो application का time है 10-15 days ले जाता है अचा बात करें हम pay mob की तो pay mob में setup charges नहीं है monthly fee नहीं है annual fee नहीं है security deposit नहीं है settlement time transaction day plus 2 days का है card के ओपर account के ओपर transaction day plus 1 day है wallet के ओपर transaction day plus 1 day इनकी जो per transaction fee है वो 2.95% tax है transition limit unlimited है transition mode unlimited है कोई इस पर cap नहीं है कोई restriction नहीं है और जो application अगर आप activation की देते हैं तो ये within 2 days आपकी जो integration है ये आपकी जो request अपला active कर देते है within 2 days के अंदर और मजीद के अगर मैं कुछ difference बता हूँ तो Paymob आपको कुछ extra services भी दे रहा है like जो bank भी नहीं देगा और ना कोई दूसरी company देगी service ये दे रहा है कि अगर in case आपकी जो business है वो slow चल रहा है आपको marketing की जरूरत है आपको business को broker वाना है आप आपकी marketing कर दें ठीक है वो आपको discounts भी प्रवाइड कर देते हैं वो आपको vouchers भी दे सकते हैं वो आपको vouchers देंगी और वही vouchers आप अपने customers को offer करें और discount लगात अपनी website पर या फिर वो अपनी अपने platform के थूरू आपकी website उसकी प्रमोशन कर सकते हैं तो वो पेमोब क्योंकि अभी startup है पकिसान में तो वो आपने आपको stable करने के लिए अपने merchant के साथ हर सरुद करा होता है हर हाल में करा होता है integration में कोई मसला आता है तो उनकी tech team available रहती है वो merchant के developer को या फिर merchant को call पे video call पे लेकर उनके जो issues resolve पर आती है 24-7 health plan मौझूद है in the sports center मौझूद है इसके लावा जो इनके sales office है रहे वो बहुत अच्छे है वो भी आपको guide करते रहते हैं को issue आता है तो बताते सकते हैं क्या issue आ रहा है क्यो आ रहा है और माशल इन की side इम बहुत अच्छी है cooperative है और और भी आगर किसी तरह का मसला हो तो यहर वक आपके लिए available रहते हैं लेकिन जो banks अगरा banks को जाते हैं तो banks के आपको मैंने difference पहले बता दी है deposit के इलावा animal fee वगरा के इलावा bank कभी भी आपको इतने जल्दी entertain नहीं करता क्योंकि अलड़ी उनके बहुत साल setup चल रहे हैं उनके पास brands हैं तो उनको छोटे जो छोटे जोटे businessmen उनकी जरुत नहीं होती किसी लिए उन बहुत जादा focus नहीं करता बड़ जो paymob है सबको tackle कर रहे हैं जिसमें चोटे business भी आ रहे हैं बड़े business भी आ रहे हैं सबको ये entertain कर रहे हैं और proper तरीके से कर रहे है मैं आप ये सब कुछ मैंने बताने का मकसद यह नहीं था कि मैं paymob को promote कर रहे हैं मकसद यह था कि अगर कोई businessmen जो अभी start up करने चाहरे है फिर वो physically कर रहे है बट वो online आने चाहरे है या online कर रहे है और वो चाहरे है कि payment gateway उनको मिल जाए bank के बाद जाता है bank उनको प्रॉपर तरीके से guide नहीं कर रहा और अगर guide करता है तो वो कहता है कि आप को ये charges दे करने पड़े आप transaction करेंगे तो pay करेंगे अगर आप transaction नहीं करते तो कुई कुछ charges नहीं है को penalty आपको pay नहीं कर नहीं बढ़ेगी कि मैं लगवा तो लू लेकिन cash on delivery पे मेरा order चल रहे है और फिर लोग online payment क्यों करेंगे देखें आप लोगों को educate करें पाकिसान के लोगों में फोड़ा सा trust issues है लेकिन वो trust issues आप resolve करेंगे तो मैं यह कह रहा था कि trust issues हैं हम पाकिसानी लोगों के online payment करने से बहुत खबर आते हैं तो यह trust issue merchant ने resolve करना है जिसकी website है उसने trust build करना है वो कैसे करना है उनको अपनी website वो ही चीज उनको मिलेगी ठीक है आप उनको discount offer करें online payment के through discount offer करेंगे अगर आप की एक चीज है 100 रपाई कि अगर आप उसको online payment करने पर 50 रपाई की दे रहे हैं आपका कुछ नहीं हो रहा आपकी sale बढ़ रही है secure का मतलब यह है कि आप order से पहले deliver करने से पहले अपनी customer से amount ले रहे है इसके बाद आपके पास जब amount आ जाती है आप easily delivery payment है और जो delivery है वो उनको आप करवा रहते हैं इसमें एक तो return risk issue है वो कम हो जाते है और इसके इलावा payment secure आपके पास होती है delivery week आप easily उनको करवा देते है तो सबसे पहले आप अपनी website अगर आप online किसी से payment method ले रहे हैं और आपको लगता है कि customer online payment नहीं करेंगे trust issues हैं तो आप देखें आप एक business man है एक business man की तरा सोचे ठीक है आपने जो online payment customer करते हैं जो online payment करने वाले community है उनको target करें उनको पर target करें और उनको यकीन दिलाएं उनको trust दिलाएं कि उनकी payment कहें नहीं जाएगी ठीक है और उनको जो product दिख रही website उनको वही मिलेगी जब तक आप यह trust उनको build नहीं करेंगे तो आप ऐसे ही cash on delivery पे हमेशा काम करते रहेंगे देखें दुनिया कहां से कहां पहुँच गई है और आप अभी तक cash on delivery पे हैं ठीक है cash on delivery अच्छी चीज़े करवाएं लेकिन online ऐसा ऐसा कोशी करें कि online payment की तरफ लेकर आप पकिसान के लोगों को जितना educate करेंगे उतना आपकी sale बढ़ेगी उतना आपका profit बढ़ेगा और उतना ही जो हमारे पाकिसान के लोग हैं वो educate होंगे और उनके अंदर जो trust issues हैं वो भी कम हो जाएंगे मेरे next video जो होगी वो मैं आपको बताऊंगा कि cash on delivery अगर आप करवात हैं तो उसमें जो merchant है जो business owner है उसको क्या नुकसान है और अगर आप online payment लेकर उनको delivery कर रहते तो उसमें क्या फायता है ठीक है इसके इलावा मैं बाकी जो issues आते हैं वो भी मैं आपको discuss करूँगा कि online payment में क्या क्या issues आते हैं अब इसको कैसे resolve कर सकते हैं इसके इलावा अगर कोई और इस आपको आपके माइन में कोई सवाल है तो आप मुझे से बिल्कुल comment में पूछ सकते हैं मैं next video अगर आप चाहते हैं कि मैं video किसी और topic पे किसी और plugin के topic बनाऊ तो आप मुझे मुझे comment में बता सकते हैं पूछा था कि जो unregistered business है पाकिस्तान में क्या वो भी Paymop के साथ तो गैटवे ले सकते हैं जी भाई बिल्कुल पाकिस्तान के पाकिस्तान ने जो registered business है वो भी get way ले सकते हैं और जो unregistered है वो भी ले सकते हैं इनकी कुई requirements होती हैं वो ज्यादा नहीं है वो normally हर company की requirement है वो requirement है जो आप इनकी पूरी कर देंगे तो वो आपको get way लगा देंगे इनकी सबसे बड़ी requirement यह है कि business genuine हो ठीक है और जो product आप दिखा रहे हो website पे वही चीज अपने customers को भेजो ठीक है और इसके इलावा इनका जो payment method है वो भी secure है 3D secure payment method है अगर मैं 3D को भी define करूं तो 3.2 version यह लोग use कर रहे है इनके जो risk है वो बहुत high है ठीक है मतलब security के जो risk check है वो बहुत high है इसका मतलब यह है कि customer भी safe है और merchant भी safe है अगर मैं customer की बात करूं customer कहता है कि मैं online payment करता हूं और मुझे वो चीज नहीं मिलती यह उनके लिए जो customers है मुझे मैं अगर online payment करता हूं Paymob के तुरू तो मुझे अगर वोई चीज नहीं मिलती जो उन्होंने order की थी customer के पास option है कि वो इनका जो time table है merchant का साथ दिन का है या 15 दिन का है वो service के mention होता है वो आप देख लें उसके अंदर आप charge back कर देते हैं Paymob को कि मुझे यह payment नहीं मिली और या मुझे यह service नहीं मिली मुझे product नहीं मिली या मुझे wrong product मिली है तो उसके बाद जो merchant है उनको justify करना पड़ेगा अगर merchant justify नहीं कर पाता थेन वो जो भी amount जितनी amount है वो customer को return कर दी जाती है और अगर merchant justify कर देता है receive देता है proof देता है कि मैंने हाद चीज सही तरह से deliver किये तो then merchant save हो जाता है और customer को फिर बताया जाता है कि आपके merchant, आपके client है आपके merchant है जिनसे आपने shopping की थी उन्होंने आपको यह चीज़ देलिवर कर दी है हमरे पर proof है इस तरह हम लोग sort out करते है तो customer को भी save करते है merchant को भी save करते है तो security checks हम दोनों तरफ से provide करते है तो भाई educate करें लोग को कि online की तरफ है और आप यह अपने sales को बढ़ाए और customer को save करें उनको ठीक है तरीके यह हैं कि आप अपने website प्रिसकॉंड लगा दें promotion लगा दें, coupon लगा दें, vouchers उनको provide करें अगर हमने, आपको लगता है कि जो आपको marketing की जरुवत है तो जो पेमप कीटी में उनसे राप्ता करें उनको बोले कि आपकी marketing करना है वीडियो बहुत लंबी हो गई है आइ थिंक आपके लिए काफ़ informative सावित होगी यह वीडियो जिन भाईों को यह पहले से इल्म था उनका भी शुक्रिया वीडियो देखने का और जिनको नहीं इल्म था उनका भी शुक्रिया किसी भाई का कोई सवाल है तो आप वो comment में बिल्कुल पूछ सकते हैं और मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए ख्याल लगे है अबना लापिस